uttar pradesh में एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतजार है। यहाँ पर अमर उजाला ब्यूरो से प्रकाशित ये खबर आप देख पा रहे होंगे। जब बात करते हैं नई शिक्षक भर्ती को लेकर के, तो चुनाव के बाद ही अब शुरू हो सकेगी नई शिक्षक भर्ती। यहाँ पर ये बात तो बिल्कुल सही है, तय है कि अभी जो भी है, चूँकि आपका 10 फरवरी 2024 तक आयोग पूरी तरीके से एक्टिव हो जाना चाहिए, जो आपका नया शिक्षा सेवा चयन आयोग है। लेकिन अभी आपका लगभग एक महीने का समय उससे ज़्यादा बीत चुका है। आज 6 मार्च 2024 है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक सारा कुछ सिलेक्शन हो चुका है। जब अध्यक्ष और सदस्यों की बात करते हैं, अध्यक्ष और 12 सदस्य जो भी हैं, लेकिन अभी तक उसके बारे में कोई भी खबर नहीं है आई है कि कौन ऐसे में अध्यक्ष बनाया गया। राज्यपाल के मुहर के बाद ही वो सारी चीज़ें जो है, संस्तुति के बाद ही वो सारी चीज़ें निकल करके सामने आएंगी। तो ऐसे में, और चूंकि चुनाव आपका नज़दीक है, आप बात करोगे मार्च को लेकर के, मार्च अप्रैल के बाद से लोकसभा चुनाव जो है वह होने वाले हैं। ऐसे में तो यहाँ पर अब बहुत कम संभावना है कि जो आयोग है वह वास्तविक पृष्ठभूमि पर आए और एक नई शिक्षक भर्ती जो है वह आपको देखने को मिले। आयोग संभवतः आपको देखने को मिल सकता है जब हम चुनावी एक उसको लेकर के बात करें कि ठीक है चुनाव आने वाला है, आयोग को एक बार हम वास्तविक पृष्ठभूमि पर ले आते हैं। दूसरी तरफ अगर हम बात करें जो भर्तियां लंबित हैं तो उनके पूर्ण होने की संभावना बहुत कम है। फिलहाल के लिए आज के अपडेट में इतना ही। कुछ और खबर मिलेगी तो आप सभी को उससे अवगत जरूर करवाया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।